लोकसभचुनाव दोजार चौबेस अपने अंतिम चरण में है और मतदान के सातों चरण एक जून को ही बोटिंग के साथ खत्म हो गए आकरी चरण की बोटिंग खत्म होने के बाद आगजिट पोल के आखड़े भी सामने आए हैं इन आकड़ों ने बिपक्ष के सारे सपनों को दोस्त कर दिया इसका सीधा कारण यही है कि लग भग सभी आगजिट पोल में बीजिपी को इस पश्ट बहुमत देखने को मिल सकती है हाला कि अंतिम नतीजे चार जून को सामने आएंगे आगजिट पोल के आकड़ों के मताबिक पूरे मध्यप्रदेश में इस बार सर्फ बीजिपी को ही जीत मिलने वाली है वहीं कॉंग्रेस के खाते में सर्फ मायोसी ही नजर आ रही है आगजिट पोल में मध्यप्रदेश की 29 की 29 सीटे बीजिपी जीत रही है ऐसे में मध्यप्रदेश में कॉंग्रेस से चुनाव लड़ रहे दिगज निताओ पर भी हर का खत्रा मंड़ा रहा है शिवराज सिंग चोहार एक मंझे हुए नेता है और उनका अच्छा खासा जनाधार भी है वो विदीशा लोगसबा सीट से पांच बार सांसद चुने जा चुके है और चार बार मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके है शिवराज सिंग चोहार विदीशा लोगसबा सीट से पहली बार 1991 में सांसद चुने गए थे उसके बाद से वो 2004 तक यहां से सांसद चुने चाते रहे इसके बाद उन्होंने मध्यप्रदेश में मुख्यमंत्री की शपतली और बुद्री विधान सभा से चुनाव लड़ा इस बार के आगजिट पोल के मताविक शिवराज सिंग चोहान पूरे मध्यप्रदेश में सबसे बड़ी जीत दर्ज कर सकते है आगजिट पोल के नेतीजों के मताविक बोर्ट शेयर बीजेपी को 83.39 प्रतिश जा रहा है जबकी कॉंगर्स के खाते में सिर्फ 12.74 प्रतिश बोर्ट शेयर है शिवराज सिंग चोहान के सामने कॉंगर्स ने 33 साल बाद दादा प्रताब भानु शर्मा को मैदान में उता रहा है वो विदीशा लोकसबसीर से एक बार पहले भी सांसद रह चुके है भानु प्रताब 1980 से 1984 तक सांसद रहे वो मेकैनिकल इंजिनिर है और उद्योग पती भी और एक शिक्षा विद भी है प्रताब भानु अपने राश्रीतिक करियर के साथ साथ कई समात सेवा के कारिकरमों से जोड़े रहते हैं प्रताब भानु शर्मा अटल बिहारी बाजबे के खिलाफ चुनाव लड़ चुके हैं